डॉक्टर सुरूप सिंग, मरवादी चिंता रोग, कारण ते उपा, अगला पाग है, किसे वड़ी ओकड समे, जीवन रा हमेशा सिद्धे ते पद्रे नहीं हुंदे, इना चौकियां काटियां ते दुख परियां मन्जिलां वी ओंदियां, जिस टांगनाल से इना दा टाकर कर देयां, उसाड़े इखलाक ते जीवन सुख ते अपना परबाब पहुंदे, किसे वड़ी ओकड समे, जदों कोई वड़ी ओकड आपवे, उदा टाकरा करना कोई सोखा कम ने हुंदा, हर रोज दियां निकियां ओकडां ता आदमी सोखे न बेड लन दे, पर जिस ओकड जदा टाकरा करना, उदे बल तो बार होवे, उनुँ सुल्जोना बड़ा मुश्किल हुंदे, अजय समे पैडे विचारां दी थांते, के वल चंगे विचार ले ओन आले, उओकड दूर नहीं हो सकते, अजय मौके तो आनू हेट दसेराते चलना चाहिदे, पहला, अपने आपनू बारों वद तो वद खोश्ते, शांत रखो, make the best of the worst that can happen to you, जे कोई माडी जा खर्वी गल आख दे, तो उनू हसके टाल दे, तीसरा, अपने दुखानू अपने मन्च बार बार ना दोहरो, चोथा, अपना सुबा चिट-चडा ना होन देओ, पंजवा, अपने मन्दे हालां ते आपी तर्स ना खाओ, छेवा, मन्दे हालां चवी किसे दा बुरा ना मंगो, सत्वा, जे कोई पुछे सनाओ जी की हाला ता आखो बहुत चनगा, एन आखो बस दिन पे कट देया, तो अनू हाल पावे कि डई मन्दा क्यों ना होए, अपने आपने आपनों पूरे तौरते खोश्ते चड़दी कलाच जाहर करो, टैंदी कलादी अंगल्लां कदे ना करो, अठुमा, समय दे अनू सार अपने आपने आपनों बदल लो, जो हालात पैदा हो गई है, जिना आनू तुसी बदल नी सकते, उना नू खिड़े मथे मन्जूर करो, एस तो साड़ा पावे नहीं कि तुसी अपने सफलताली कोशिश करनी चाड़ देओ, साड़ा पावे है, जदो होरगां कोशिश करनी बिलकुल बेकार नजर आए, ताब बदले होए हालात नू मन्जूर कर लो चीन दे मशूर फिलोसफर दे लिखारी, लिन यू टॉंग अपनी जगत पर सिद पुस्तक, इंपोर्टन्स ओफ लिविंग चे लिख दे है, मन नू सची शांती पैड़ी तो पैड़ी हालात नू मन्जूर कर ले नल आउंदी है, एक वार जद पैड़ी तो पैड़ी प्रापत हुन दी है, क्योंके मानसिक शांती उस हालात दाना जिस्ट तुसी पैड़ी तो पैड़ी ते वड़ी तो वड़ी मुसीबत नू भी खिड़े मत्थे बरदाश्त कर ले है, हालात नू मन्जूर कर ले नल स्रीर्च, खिचाओ दूर हो जान दे, एदी थान दे कि नमी शक्ती आजान दे है, जदो तुसी किसे दशानू दिमागी तोरते मन्जूर कर लेंदे हो, इदा पावी है कि तुसी उदा नतीज्या पुगतन ली अपने आपनों त्यार कर ले है, इंज करन नाल मंच जो डर होंदा हो दूर हो जान दे, नुखते अंदर एक नमी शक रहेगा, एत्वडी शक्ती नो खतम कर देगा, कई रोग भी ला देगा, खिचाच मनुख ठीक तरां सोच भी नी सकता, पर जद खिचाओ हर जंद है, ता मनुख अपने हालात ते चो गिर्दे बारे ठीक तरां सोच भी सकता है, उसी कवरी ये तजर्बा करके वेखो, फिर तुसी अन्बव करोगे, के इस तरां करनाल मनुख दे अंदर ठीक एक नमी शक्ती आजान दी है, ते मानसिक ते स्रीरक दोहां हैं तरां दी, नौमा, हर वेल, हर हार नू जितच बदल देओ, दे कैन कंकर, हू बिलीव, दे कैन, एंज हो सकते, पहला, सब तो पहला जो हाला बन गई है, जिनानू तुसी बदल नहीं सकते, उनानू मन्जूर कर लो, फिर बड़े निश्चे ते प्रोसे नाल बदले होई हालात नू सुधार अंदा उपास होच्चू, उना दे सुधार ले कोशिश करो, इंज करन नाल तो अड़ी आकड काफी हल हो जाएगी, दूसर जो कुछ हो गया है, उदी चिन्ता ना करो, जे चिन्ता करोगे ही कबरा जाओगे, इस नाल तो अड़ी ठीक सोचन दी शक्ती भी खतम हो जाएगी, चिन्ता दे कारन तुसी बिमार भी हो जाओगे, जो बिपता आ पही है, उदा डट के टाकरा करन दी बजाए, डॉक्टर क दोड़े दोड़े जाओ, एस गल्दी परवा ना करो, ए उकड़के में ते क्यों आई है, अजे यां सोचां सोचन दी बजाए, अपना तन मान पूरी तरह नाल, उन्हों ठीक करन वल लगाओ, उदारन, इक मला अपनी बेडी ते दर्या पार कर रहे है, ते जद बेडी जाकत बेडी नू दर्याओं पार करन वल लाओं दै, सै सलामत पार हो जान दै, पर जे ओ क्यों ते क्यों, चक्कर क्यों आया, मीं क्यों पे आया, दे चकर जपया जाए, तो दा दर्याओं पार होना मुश्किल है, बार्मा, जेस ओकड़ दा तो अड़े पास कोई हाल नही, उन्हों रब देख परो से ते छड़ देओ, फिर रबो दी देख पाल अपे करेगा, अमरीका दे जगत पर सिद लिखारी ते पादरी, डॉक्टर विंसेंट पील दा कथन है, किसे हद तक चिंता ते हाई हाई करना जायज है, पर ये तो एगां एक गुना है, बियॉन्ड certain point, it's a sin to grieve, डॉक्टर नॉर्मन विंसेंट पील, इक अगला तेरवा पाई, अंग्रेजी कवीदियां सुन्दर सत्रां सदा याद ते फ्रेम करवा के कार्च रखो, दुनियांच जो दुख है पाई, ओदी है या नहीं दवाई, जे कर है ता लबल है उन्हों, नहीं ता दुखना, लाई, राई, फॉर एवरी ऐल्मेंट, अंडर दा सन, देज रेमेडी, और देज नन, इफ देर बी वन, तॉर देर बी नन, निवर माईंड इट, दो मनुखादी कहाणी, इना दो मनुखादी कहाणी तो अनू हर वेले याद रखने चाही दिये, इना ची इक त शांती दा नुमुनाय, ते दुजा तरंगी अस्थिरता, ते मनों अशांती दा, दोहाँ दे जीवन्च दिन राद दा फरक है, सिरी टी, एक चंगा तकडा जीमिदार है, चंगी जमीन ते कई खुआं दा मालक है, उदा एक बड़ा सोना फाम भी है, जेस्ट एक ट्यूव जल भी लगा होया है, इसाड़ा चंगा मित्तर है, इनुँ पैसे दी कदी तंगी नी आई, नाहीं कदी कोई बहुत वड़ी ओकड़ जान दुख लगा है, एन्नी जैदाद जे किसे स्याने मनों कोड़ होवे ताओ बड़ा सोना ते अनांदमाई जीवन बतीत करे, पर शिर सरदार जी, एस वारी ते चंगे मी पैय है, आसे चो ना काफी होएगा, जी हाँ, उस उत्तर दिता, पर श में नाल आलुआं दी सारी फसल मारी गई है, एद की पिछले साल नालु अद्दे आलु भी नी होई, कुछ दिना पिछो सानु पता लगा के सरदार जी दे आलु ए स्वारी अगे नालु भी दे रहे होई सी, अगले जेठ दे मीने सिरी टी सानु फेर मिले आ, मैं उन्नु फते बुलाई थी आख्या सुना, उसरदार जी की हाल चाले, एद कांदा कंकदा चार चंगा जापदा है, तो अड़ा की ख्याल है, जी हां, चार ता चंगा है, पर अंदरी पैनताईं कंकदी रह जानी है, एकताईस वरी हवा बड़ी तेज वागरी है, ते उडाई ठीक नहीं होनी, ते दुझी अगों मी जल्दी पह जानी है, बहुत यां कंकां बारी पे जिके नश्ट हो जानी है, उस उत्तर देता, अजाई मनुक सदा दुखी रहन दे असल चोना होते कोई खास ओकड नहीं आंदी, तो केवल ओन वालियां ख्याली ओकडां दियां, सोचान आली अपने जीवन नू नर्क बना लेंदी है, इस सरदार साब सदा दी, सदा ही चिंता रोगदा शिकार रेंदी है, सिर पीट, टेड पीड, कदे इना दा पिछानी च जा रहे हैं सी, इन्हें मैंनों वेख लिया थी अवाज मारी, जद मैं कोल आया, आखन लगा डाक साब, एड़ी तो पुचे इस वेले किदर जा रहे हो, तो अड़े पेंडी जा रहे है, मैं उत्तर देता, सरदार साब आलूआं दा ट्रक पार के शेर नू लई जा रहे सी, एव एखन लई के सरदारों रादे सुबाज कोई फर्क पे आए के निमे अनों वाखे है, इस वारी आलूआं दी फसल था चंगी होई जाप दी है, जी हाँ, उस उत्तर देता, फसल था ठीक बड़ी चंगी होई है, पर इस वार आलूआं दी सारी ताकत नू खेच लिया है एसली अगली वार सानू बोती खाल पाणी पैगी, फेर के ते कोई फसल होईगी, उनसी तो अनू उस आदमी वारे कुछ दसने हैं, जड़ा के तरंगी स्थिर्ता ते मनो शांती दा एक पूरा नमुन है, सिरी एस सिंग, बड़े अमीर आदमी हैं, बड़ी जैदादे मालक ते बड़ी ठाठ नालेक शांदार कोठी च रहन दे है, दो चार नौकर भी कामकरनू रखे वे हैं, एक सोनी कार ते कोडी टांगा भी कोल हैं, उस सदा खोश रहन दे हैं, हर एक नू खिडे मत्थे मिल दे हैं, ए सरदार साब सिट्टा कर दे हैं, कि रबदा पाना, उना कन अंकदा सिट्टा कीता, जे स्टोनानू बहती काट्टा पै गया, सारी जयदाद मोटर टांगा कोडा भी भी कट गया, जेस कोठी च रहन दे सियो भी छड़नी पै, बड़े बड़े सोने इंगली चेकार दा होर सारा फरनीचर भी भी किया, सरदार साबदी हालते होगी, कि डंग खाननू मिलदा, एक डंग सारा टबबर फाके कट दा, जदो कोई होर चारा नारे आते सरदार जी ने एक मित्तर कोडों को जुरपे आउदार लेके, थोड़ी जी बजाजी खरीद ले, थान मोड़े ते राके गली-गली कपड़ा वेचना शुरू कार देता, एड़ अरी मैं बजार चोंदी लंग रहा सी, उसने मैंनू वेख लिया, आवास दिती, जद मैं उदे कोड आया, मुस्कुरा रहा सी, उदी आखां खुशी थे शांती नल पर यां जाप दिया सी, मैंनू वेख के आखन लगा, डट साव, सश्ची काल, एड़ी काली-काली किदर ज किसे जुरूरी काम जा रहे हैं, मैं उत्तर दिता, ते जद मैं उस कुड़ों बच्चियां दा हाल पुछे, आखन लगा, डट साव, मेरी पतनी नू कैंसर हो गया, वो हस्पिताल च दाखल है, उदे हस्पिताल जान मगरों मोन नू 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 मोनिया हो गया सी, पर चिंता दे फिकर कादा डाट साव, चिंता करन नल दुखा ने काटनी जाना, जो रबनू पाउंदा है, वो ही हुंदा है, ते वो स्वेची जीवदा पला हुंदा है, वो गुवार खन लगे, डाक्टर जी, कॉल कट कैनर अपनी मशूर किताब चे लेख दे है, कोई स्थित जान हालत सानु दुखी ने कर दे, दुखी दा सानु केवल उत तंग कर दे, जिस नलस योंस हालत जान स्थितिनू अपनाओं दे, हाँ, it's not the situation that makes us miserable, it's how we take the situation that makes us miserable, it's how you take it by Dr. G. Calcutt Cancer, हम बॉल्ड दा कथन है, साधी खुशी दे गमी इस गालते निर्पर है कि आसी अपनी हार रोज दियां जीवन समस्या दा, किस टांग नाल टाकरा कर दे हैं, पाव इंसान दी खुशी लियो दा, मानसिक द्रिष्टी कों ठीक होना जरूरी है, इतो इलावा वडियां उकडा बारे किसे स्याने दे कई होई हेटले के शबद सानू हमेशा याद रखने चाही दिया, जिन्दगी इच बड़े बड़े आख ते मुसीबता आया, नुकसान भी होई, पर आज जो ना सारे आनू याद कर दे होई आख दा, एमी ओधो एड़ा चूर दा, कांड दियां, या उस वेले तुसी अपना त्यान, प्रेम, प्यार, शान्ती, खुशी दियां गल्लां वल ले जो, ताके तो अड़े अंधरो पैडियां ती खिचाओ पैदा करन वालियां तरंगा दी थां ते, शान्ती ते खुशी दियां तरंगा निकलन, दूसरा, अपना मुख विचार हर विडे चेते रखो, मैं अपने विचारती वतीरा सदा शान्त ते खुश रखांगा, तीसरा, जिस समय तुसी निश्चिन्त होवो, ता राज की हस्सो खेड़ो, चोथा, मंदे दिना विच्वी अपना वतीरा इंजदा रखो, पहला, अपने आपने आपनू वत्तो वद ख फुशी रखो, दूसरा, क्रोर्च बिल्कुल ना आओ, तीसरा, दुखानू बार-बार अपने मान्च ना दोर आओ, चोथा, हारनू जित च बदलन्दा यतन करो, पज्वा मान्नू शान्त रखो, चेवा, जो विप्ता आपई एवनू खिडे मथे सहारो, ती अपने मान्न यतन करो, ती अठवा, बिप्ता वेच्वी, किसे नाल बुराई ना करो, तानू भा,